नमस्कार, स्टार गेज इलेवन में आपका स्वागत है। आज हम छठे घर के केतु के बारे में जानेंगे कि छठा घर केतु क्या परिणाम देता है। छठा घर केतु का पक्का घर होता है। छठा घर बुध का भी होता है। केतु यहाँ पाप ग्रह माना जाता है। बुध और केतु बराबर के ग्रह हैं। जब हम छठे घर के केतु की बात करते हैं तो उस समय दूसरे और आठवें घर की स्थिति पर भी ध्यान देना ज़रूरी होता है, क्योंकि इन तीनों घरों का दृष्टि संबंध मिला होता है। बुध, केतु या शुक्र कुंडली में जहाँ भी बैठे हों, छठे घर का प्रभाव उन तीनों घरों पर ही पड़ता है। केतु के कारण इस घर में शत्रु ग्रह हावी नहीं होते। यदि छठे घर में केतु के साथ बृहस्पति हो तो व्यक्ति दीर्घायु होता है, उसकी माता भी प्रसन्न रहती है। जब केतु छठे भाव में चंद्रमा से जुड़ा हो तो व्यक्ति की माता को अधिक परेशानी हो सकती है। कुंडली में केतु को वही फल प्राप्त होता है जो बृहस्पति को प्राप्त होता है। संतान के लिए यह अच्छा होता है। यदि चंद्रमा दूसरे भाव में हो तो माता परेशान हो सकती है और केतु छः वाले व्यक्ति का बुढ़ापा थोड़ा कष्टकारी हो सकता है। केतु छः का काम अलग करना होता है। केतु छः लाभकारी भी हो सकता है और हानिकारक भी हो सकता है। केतु छः वाला अगर एक जगह पर टिक कर काम करता है तो उसे फ़ायदा नहीं होता, बल्कि अपने जन्म स्थान से दूर जाकर काम करने पर ही उससे फ़ायदा मिल सकता है, या ट्रैवलिंग बेस बिजनेस या जॉब से ही केतु छः वाला व्यक्ति आगे बढ़ सकता है। केतु छः वाले को अपने काम से प्यार होता है, वह खूब काम करता है और मेहनत भी करता है, पर वह लाइफ को एंजॉय नहीं कर पाता। केतु छः वाले व्यक्ति का बृहस्पति अच्छा हो तो उसके बेटे होते हैं और यदि बृहस्पति अशुभ हो तो बेटियाँ होती हैं। केतु छः वाला व्यक्ति आध्यात्मिक होता है। केतु छः वाले व्यक्ति को अपना बृहस्पति हमेशा अच्छा रखना चाहिए और जन्म स्थान से दूर रहकर ही उसे मुनाफा हो सकता है। कुंडली में अगर बृहस्पति शुभ अवस्था में होगा तो उसके मल्टीपल प्रोफेशन भी हो सकते हैं। केतु छः वाले व्यक्ति की तीन संतानें हो सकती हैं।
केतु छः वाले व्यक्ति के परिवार या रिश्तेदारों के घर किसी की दो शादियां हुई हों, ऐसा भी हो सकता है। केतु छः वाले व्यक्ति के परिवार में किसी को अस्थमा का रोग या सांस से संबंधित रोग भी हो सकता है। केतु छः वाले की नींद डिस्टर्ब हो सकती है। केतु छः वाले को ऊपरी बाधा का भी कभी-कभी अंदेशा लगता है कि शायद किसी ने उसको कोई बंधन किया हुआ है। केतु छः वाले व्यक्ति को किताबें पढ़ने का भी शौक़ होता है। केतु छः वाला व्यक्ति अपने मामा के लिए शुभ नहीं होता। उसका मामा दवाइयों पर खर्च करता रहता है। मामा की मैरिड लाइफ भी ख़राब हो सकती है और आर्थिक स्थिति भी बिगड़ सकती है। केतु छः वाले को एक जगह टिक कर काम ना करे और ट्रैवलिंग बेस्ड काम करके ही प्रॉफिट कमा सकता है। मामा को भी अपने भांजे पर खर्च करते रहना चाहिए, जिससे केतु छः वाले के मामा की लाइफ स्मूथ हो सके। केतु छः में हो और साथ में शुक्र भी छठे घर में हो तो वह अशुभ फल देता है। बृहस्पति खराब होगा तो शत्रु बिन बुलाए ही आ जाएंगे और यात्राएं जो करेंगे वो भी फल नहीं दे पाएंगी। यदि कुंडली में केतु अकेला हो तो शुक्र भी अच्छा फल देता है। केतु शुभ होगा तो व्यक्ति दीर्घायु भी होगा और उसकी माता खुश रहेंगी। जन्म स्थान से दूर रहकर ही और काम करके ही उसको फ़ायदा हो सकता है। केतु छः वाले व्यक्ति को कुछ उपाय करके अपनी लाइफ अच्छी कर सकते हैं। बृहस्पति को शुभ बनाकर रखें, दूध में केसर मिलाकर पिएं, केसर को खाएं और केसर का तिलक भी लगाएं, कान में सोना पहनें, कुत्ते को रोज़ खाना खिलाएं, बाएं हाथ में सोने का छल्ला पहनें, सोने की सलाई को गर्म करके दूध में बुझाकर उस दूध को पिएं। ये करके उनको मानसिक शांति प्राप्त होगी, आयु में वृद्धि होगी और उनकी संतान के लिए भी अच्छा फल मिलेगा। गरीबों को दान दें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।